हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Compressor का CFM calculation, है ना, कैसे कैलकुलेट करते हैं CFM का। अगर मान लीजिए हमें पता है कि कितने एचपी का Compressor है, कितना टैंक है, उसका कैपेसिटी कितना है, है ना, और प्रेशर रेटिंग कितना है, उस हिसाब से हम कैसे कैलकुलेट करें कि कितने CFM हमारा Compressor जो है वो प्रोड्यूस करेगा एयर को, ये इस वीडियो में आपको बताऊंगा, पूरा एग्जाम्पल के साथ आपको समझाऊंगा, फॉर्मूला के साथ। तो मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाऊंगा इस वीडियो में, जिससे कि आप आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगे CFM compressor का। तो हम Compressor का CFM निकालने वाले हैं। तो सबसे पहले CFM का फुल फॉर्म जान लेते हैं। CFM का फुल फॉर्म होता है क्यूबिक फीट पर मिनट। ये एक यूनिट है जिससे कि हम वॉल्यूम फ्लो रेट मेजर करते हैं। अलग-अलग यूनिट्स होती हैं, जैसे कि metre cube per hour, litre per second और CFM यानी क्यूबिक फीट पर मिनट। ये तीनों जो है वॉल्यूम फ्लो रेट की यूनिट है। तो CFM हमें क्यूबिक फीट पर मिनट में हम कैलकुलेशन करना है। तो किसी भी कैलकुलेशन को करने से पहले सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ती है किसी फॉर्मूले की। तो Compressor का CFM निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है compressor CFM is equal to tank volume in cubic feet multiply by standard pressure in ATM यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर में during a cycle multiply by cranks per minute. अब ये क्रैंक्स पर मिनट क्या है और standard pressure during a cycle जो है ये सब क्या है, आगे हम कैलकुलेशन के साथ समझते जाएंगे। तो अब हमारे पास फॉर्मूला आ गया है, तो हम एक ले लेते हैं एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल है हमारे पास 15 एचपी का एक Compressor है जिसका टैंक जो है स्टोरेज टैंक की कैपेसिटी है 132 गैलन की, है ना, और उसका रेटेड प्रेशर जो है वो 125 PSI है। तो अब ये तीन डाटा हमको चाहिए किसी भी Compressor के CFM को कैलकुलेट करने के लिए। क्या-क्या चाहिए? पहला हो गया कितने एचपी का Compressor है, दूसरा उसके रिसीवर टैंक का वॉल्यूम कितना है, और तीसरा हो गया आपका प्रेशर कितना है, रेटेड प्रेशर। तो यहाँ पर 125 PSI है। तो क्योंकि हमारे फॉर्मूला में दिया हुआ है कि हमें टैंक का वॉल्यूम निकालना है क्यूबिक फीट में, क्योंकि हम फाइनली क्या निकाल रहे हैं, CFM cubic feet per minute. तो सब डेटा को उसी के अकॉर्डिंगली हम उसकी यूनिट्स लेंगे। तो टैंक का वॉल्यूम हमें निकालना है क्यूबिक फीट में, तो हम, हमको क्या दिया हुआ है, एक क्यूबिक फीट जो होता है वो 7.48 गैलन्स के इक्वल होता है, है ना। गैलन्स की जगह कोई और यूनिट भी दे सकता है, लेकिन आपको उसको क्यूबिक फीट में कन्वर्ट कर लेना है वॉल्यूम को। तो एक क्यूबिक फीट कितना हुआ? 7.48 गैलन्स के बराबर। तो हमारा कितना गैलन का है Compressor का जो टैंक है? 132। तो 132 को जब 7.48 से हम डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा 17.65 क्यूबिक फीट। तो हमारे टैंक का वॉल्यूम है 17.65 क्यूबिक फीट। अब फॉर्मूला में हमारा दूसरा चीज जो है वो है standard pressure during a cycle, वो भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर में, है ना। तो ये क्या होता है? तो देखिए क्या होता है, किसी भी Compressor को, Compressor में क्या होता है, वो लोड होता है और एक प्रेशर के बाद लोड होता है और फिर अनलोड होता है। लोड कब होता है? लोड यानी कि जब वो Compressor फिर से स्टार्ट होता है, फिर से एयर को कंप्रेस करना स्टार्ट करता है। अनलोड वो टाइम होता है जिस समय Compressor जो है प्रेशर अपना, अ, टैंक में प्रेशर जो है जनरेट कर चुका होता है, उसके बाद वो शट ऑफ हो जाता है, ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। तो लोड और अनलोड इन, इनमें जो प्रेशर का डिफरेंस आता है वो ही प्रेशर आपका जो होता है स्टैंडर्ड प्रेशर होता है ड्यूरिंग एक साइकिल का। सपोज करिए आपने Compressor को, आपका Compressor लोड हो रहा है यहाँ पे 80 पी एस आई पे, है ना, 80 पी एस आई पे लोड हो रहा है, यानी कि जैसे ही आपके Compressor का प्रेशर जो है 80 पी एस आई से नीचे जा रहा है तो वो लोड हो जा रहा है, यानी स्टार्ट हो जा रहा है, कंप्रेस करना स्टार्ट कर रहा है। और वो कब बंद हो रहा है? जब आपका जो, अ, रिसीवर टैंक है उसका प्रेशर जो है वो 120 पी एस आई के इक्वल हो रहा है तब, यानी कि 80 से 120 पी एस आई होगा तब वो आपका Compressor जो है वो अनलोड होगा, यानी कि बंद हो जाएगा। तो ये हो गया एक साइकिल। एक साइकिल कितने पी एस आई का हो रहा है? एक साइकिल हो रहा है 40 पी एस आई का। प्रेशर डिफरेंस कितना हुआ? 80 से 120 कर रहा है, तो ये हो गया 40 पी एस आई का प्रेशर डिफरेंस। अब एक चीज आपको ध्यान देना है, ये लोड और अनलोड के बीच के टाइम को आपको स्टॉप वॉच से मेजर कर लेना है। आपके पास स्मार्ट मोबाइल तो हो ही, होंगे ही, तो आप उससे क्या करेंगे, जब आपका लोड होगा Compressor उस समय आप स्टॉप, स्टॉप वॉच को स्टार्ट करेंगे और तब तक उसको स्टार्ट रखे रहेंगे जब तक वो अनलोड नहीं होता। जैसे ही अनलोड हुआ आपको स्टॉप कर देना है उसको और वहाँ से आपको टाइमिंग निकाल लेनी है। तो हम सपोज करते हैं यहाँ पे हमको लगा एक मिनट 8.4 सेकेंड, 1 मिनट 8.4 सेकेंड लगा है, है ना। तो इसको हम कन्वर्ट कर देते हैं मिनट में, 8.4 सेकेंड, तो ये हो गया 1.14 मिनट, है ना। एक मिनट में 60 सेकेंड होते हैं, तो 8.4 को डिवाइड कर दिए हम 60 से, तो ये हो गया 1.14 मिनट। और यही टाइमिंग है आपका क्रैंक्स पर मिनट।
जो यहाँ पे फॉर्मूला में लिखा हुआ है, क्रैंक्स पर मिनट जो है वो इसी टाइम को कहा जा रहा है। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान देना है, यहाँ पे जो स्टैंडर्ड प्रेशर है ड्यूरिंग अ साइकिल उसको आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर में लेना है, तो उसको आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर में कन्वर्ट करना होगा। तो वो कितना आया था, 40 पी एस आई आया था। अब एक पी एस आई इक्वल टू होता है, sorry one atmospheric pressure equal to होता है 14.7 पी एस आई। तो 40 पी एस आई कितना होगा, 40 पी एस आई को हम 14.7 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आंसर 2.72 एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब तीनों डेटा को हम पुट कर देते हैं फॉर्मूला में। C F M is equal to tank का वॉल्यूम जो कि आया था 17.65 cubic feet multiply by 2.72 जो कि हमारा प्रेशर आया था, जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर जिसका यूनिट है, मल्टीप्लाई बाय जो हमारा क्रैंक्स पर मिनट जो टाइम आया था, है ना, वो टाइम है ड्यूरिंग अ साइकिल 1.14 मिनट। अब इन तीनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 54.72। तो ये क्या हुआ है, आपका Compressor का वॉल्यूम फ्लो रेट निकल गया है जो कि है 54.72 F C F M cubic feet per minute. इसको आप Compressor की कैपेसिटी भी बोल सकते हैं कि उसका कैपेसिटी इतना एयर को कंप्रेस करने का है, 54.72 क्यूबिक फीट पर मिनट। तो एक बार फिर से आपको बता दे रहा हूँ, बहुत ही आसान है Compressor का CFM calculate करना। इसके लिए आपको क्या करना है, टैंक के वॉल्यूम को क्यूबिक फीट में निकालना है, उसको स्टैंडर्ड प्रेशर से मल्टीप्लाई कर देना है और क्रैंक्स पर मिनट जो आपके साइकिल के दौरान जो टाइम लग रहा है, अनलोड और लोड के बीच में जो टाइमिंग लग रहा है उसको मिनट में लेना है और आपको इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देना है, आपके Compressor का CFM निकल जाएगा। तो ये तो हो गया आपके Compressor का CFM निकालना, कितने CFM प्रोड्यूस कर रहा है आपका Compressor, है ना। ये थियोरिटिकल हो गया, पूरा हमने कैलकुलेशन किया है यहाँ पर। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी फैन का CFM कैसे कैलकुलेट करना है ये आपको बताऊंगा प्रैक्टिकली। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।